हाय गाइस, वेलकम और welcome back to beauty tantra. So karwa chauth बहुत ही जल्द आने वाला है एंड karwachauth के लिए मैंने ये वाला makeup look creat किया है जो कि आप आसानी से खुद से क्रिएट कर सकते हो। आपको पार्लर जाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। So yeah if you guys are interested to know कि आज का makeup look मैंने कैसे क्रिएट किया है, then please keep on watching. तो सबसे पहले चालू करेंगे स्किन प्रेप के साथ में। तो मैंने मॉइस्चराइज़र ऑलरेडी लगा दिया था। अभी मैंने यहाँ पे लगाया है विटामिन सी का सीरम। तो विटामिन सी जो है आपको स्किन केयर में आपके इंक्लूड करना चाहिए, बहुत अच्छा होता है विटामिन सी आपके स्किन के लिए। इसके बाद में जिन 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 के लिप्स जो है मेरी तरह चैप्ड है वो ये वाला लिप बाम ट्राई कर सकते हैं। डॉट एंड की का लिप बाम है ये, बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग है। बस ना इसमें थोड़ा सा कैस्टर ऑयल का स्मेल आता है, एक वही थोड़ा सा डाउन साइड है। इसके बाद मैं सनस्क्रीन, जैसे आप सभी को पता है मैं सनस्क्रीन कभी भी नहीं मिस करती हूँ, कुछ भी हो, घर में बैठो बाहर जाओ, सनस्क्रीन इज़ सो इम्पॉर्टेंट। तो मैंने यहाँ पे लैक्मे की टिंटेड सनस्क्रीन यूज़ की है एंड इसको अच्छे से मैं अपने स्किन में एब्जॉर्ब कर दूँगी। अभी सबसे पहले हमेशा की तरह हम चालू करेंगे आई makeup के साथ में। तो मैंने यहाँ पे मैट लुक का ये कंसीलर लिया था और इससे मैं अपने आईलिड्स जो है उसको प्रेप करूँगी। एंड ये कंसीलर का शेड जो है वो लाइट है, इसके लिए जो आज आई शेडो है वो काफ़ी अच्छे से पॉप आउट होके आएगा मेरी आईज़ पे, इसलिए मैंने लाइट वाला शेड यूज़ किया है। अभी beauty glazed eye shadow palette में से ये nude brown sort of shade लिया है और ये जाएगा सीधा मेरी क्रीज लाइन पे। तो ये शेड को लेके एक फ्लफ़ी ब्लेंडिंग ब्रश के ऊपर मैंने इस शेड को लिया है और अपनी क्रीज लाइन जो है वो मैं अच्छे से डिफाइन कर रही हूँ। अभी मैंने कोई भी रैंडम सा काजल लिया है और उसको सिर्फ सेंटर में लगाया है and with the help of flat brush मैं उसको स्प्रेड कर दे रही हूँ। तो आपको ना inner corner and outer corner पे ये काजल नहीं लगाना है, सिर्फ सेंटर पे लगाना है, क्योंकि देन आपको ना एरिया मिल जाएगा उसको स्प्रेड करने के लिए, उसको ब्लेंड करने के लिए। तो अच्छे से फ्लैट ब्रश की हेल्प से इस काजल को आपको ब्लेंड करना है एंड जो क्रीज लाइन है उसके अंदर ही इस काजल को रखना है। इसके बाद में मैंने ब्लैक कलर का शेड लिया है from the same beauty glazed eye shadow palette और जो काजल हमने लगाया था उस काजल को हम इस ब्लैक कलर के शेड से अच्छे से सेट कर देंगे ताकि हमारा आई makeup जो है वो क्रीज ना हो। इसके बाद दोबारा से मैंने सेम ब्रश लिया है जो क्रीज लाइन पे हमने यूज़ किया था और मैं सिर्फ ब्लैक कलर के जो एजेस है ना, आप देखो मैं सिर्फ उसको ब्लेंड कर रही हूँ, मैं सेंटर पोर्शन में कुछ हाथ नहीं लगा रही हूँ, सिर्फ उसका एजेस ब्लेंड कर रही हूँ। इसके बाद डार्क ब्राउन शेड लिया है एंड अगेन क्रीज लाइन को हम अच्छे से डिफाइन करेंगे, डेप्थ देंगे। एंड आप लोग देख सकते हो मेरा आई makeup ऑलमोस्ट हो चुका है। बहुत ही इजी मैंने स्मोक किया है, लुक क्रिएट किया है। दूसरी आँख जो है वो मैंने ऑफ कैमरा कर ली है। अभी चलते हैं प्राइमर की तरफ। तो मैंने मेरा फेवरेट लैक्मे का प्राइमर लिया है। ये प्राइमर लगा के आप makeup करोगे ना, आपका बेस जो है वो इतना ज़्यादा फ्लॉलेस लगेगा, क्योंकि इसके बाद ना एक अच्छा सा कैनवस मिल जाता है आपके makeup को अच्छे से बैठने के लिए।
इसके बाद मैं हमेशा की तरह करेंगे फेस को कलर करेक्ट। तो मैंने स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया है एंड जो जो मेरे यूजुअल एरियाज़ है वहाँ पे मैं इसको कलर करेक्ट करूँगी, जो कि है under my eyes, around my mouth, थोड़ा सा चिन पे। तो इस कंसीलर को लगा के अच्छे से हम कलर करेक्ट करेंगे and with the help of brush हम ब्लेंड करेंगे। तो ब्रश से ब्लेंड करने पे ना आपको कवरेज ऐसा हाई टाइप में मिलेगा एंड ब्यूटी ब्लेंडर से आप ब्लेंड करोगे ना थोड़ा सा कवरेज उसका मिनिमाइज हो जाएगा, क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर जो है ना वो प्रोडक्ट सोक कर लेता है। इसलिए आपको अगर कवरेज ज़्यादा चाहिए तो आप ब्रश का यूज़ करो। I would suggest you guys that. इसके बाद में मैंने लिया है ब्लू हेवन का ये टिंटेड फाउंडेशन। तो आप देख सकते हो मेरा बेस जो है वो ऑलरेडी हाई कवरेज लग रहा है, तो इसके लिए मैंने बस एवर सो स्लाइटली ये टिंटेड फाउंडेशन लिया है। ये टिंटेड मॉइस्चराइज़र है एक्चुअली, फाउंडेशन भी नहीं है। एंड जो भी ब्रश के ऊपर बच जाता है उसको मैं अपने फोरहेड पे लगाऊंगी। तो जो कंसीलर हमने आईलिड्स पे लगाया था सेम कंसीलर मैं अपने आँखों के नीचे लगा रही हूँ, सो दैट हाईलाइटिंग वाला इफेक्ट आए, क्योंकि अगेन ये एक फेस्टिव makeup लुक है और मैं हमेशा बोलती हूँ फेस्टिव makeup लुक में हाईलाइटिंग इज़ सो इम्पॉर्टेंट। उससे फेस ना उठ के आता है, बहुत अच्छे से हाईलाइट होके आते हैं आपके फीचर्स। इसके लिए थोड़ा सा मैं अंडर माई आईज उसको हाईलाइट किया है मैंने आज। इसके बाद में मैंने मेबलिन फिट मी का लूज़ पाउडर लिया है एंड ये स्पंज के हेल्प से ना मैं अपना पाउडर जो है वो लगा रही हूँ। तो गाइज़ मैं आपको ना डिफरेंस दिखाऊंगी, ये स्पंज की वजह से मेरा फेस जो है वो इतना ज़्यादा फ्लॉलेस लग रहा था। आप डिफरेंस देखो, एक साइड पे मैंने पाउडर लगाया और दूसरे साइड पे नहीं लगाया, कितना ज़्यादा फ्लॉलेस लुक आ रहा था। इसके बाद में फॉर ब्लश मैंने यहाँ पे लिया है कीको मिलानो का blush and this is in the shade coral, again one of my favourite product. And मैं भर भर के ब्लश लगाऊंगी क्योंकि ब्लश ऐसा प्रोडक्ट है जो आपके ना फेस से जल्दी ज़्यादा फेड अवे होना चालू हो जाता है। उसके बाद मैं फ्लैट ब्रश के ऊपर जो भी ब्लैक कलर बच गया था ब्लेंडिंग करते टाइम काजल का, वो सेम ब्रश को लेके मैं अपने आईब्रोज़ के गैप्स जो है उसको फिल इन करूँगी। इसके बाद मैं लव अर्थ की मैंने लिक्विड मूज लिपस्टिक ली है and this is in the beautiful shade. Shade का नाम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बहुत ही प्यारा न्यूड शेड है। And yeah guys this is my final completed look. But wait, अभी हाइलाइटर बाकी है, तो मैंने makeup रिवॉल्यूशन प्रो का हाइलाइटर लिया है and highest points of my face को मैंने हाईलाइट किया है, जो कि है मेरे cheek bones, tip of the nose, bridge of the nose. मैंने ब्राउ बोन को भी हाईलाइट किया है, क्यूपिड बो को हाईलाइट कर लेंगे एंड चिन को भी हाईलाइट कर लेंगे। And yeah guys this is my final look. मैंने अपना ज्वेलरी पहन लिया है, चूड़ी पहन ली है, नथ पहन ली है मैंने एक ब्यूटीफुल सी रेड कलर की साड़ी कैरी की है एंड मुझे नीचे कमेंट करके आप ज़रूर से बताना आपको ये karwachauth का makeup look कैसे लगा, क्योंकि ना मैंने फ़र्स्ट टाइम ऐसे मतलब इतना ऐसे सज धज के karwachauth का makeup look किया है। लास्ट ईयर जो मैंने किया था वो बहुत ही मिनिमल था, बहुत ही सिंपल था। तो ये टाइम मैंने ट्राई किया कि कुछ नया कंटेंट लेके आऊँ आप लोगों के लिए। तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर से बताना। एंड ये वाला लुक जो है आप आसानी से रिक्रिएट कर सकते हो, ब्लैक स्मोकी आई आप आसानी से कर सकते हो। जो मैंने स्टेप्स बताए बस वही फॉलो करो and you are good to go. आपको पार्लर जाने की भी ज़रूरत नहीं है, घर पे आप खुद से ये makeup कर सकते हो। And yeah guys, I will see you in my next video. Until then bye bye, take care.